दोस्तो एनमी में हीरोज तो पारफुल होते हैं लेकिन दोस्तो वेंपार का तहल का और भी खतनाग होता है सपागत है आपको दोस्तो स्किन पॉइंट में और आज हम बात करेंगे टॉप 10 स्ट्रोंगेस्ट वेंपार इन एनमी के बारे में दोस्तो वेंट स्टार्ट करने से पहले अगर आप फरमेशने पे नए हैं तो दोस्तो सब्सकाइब करें ताकि इस सिल्टेट कोई वीडियो आप नहीं सगा सके दोस्तो जब से हम ड्रैकुला के बारे में जाने हैं तब से दोस्तो वेंपार फिक्शल के दोरान मुस्ट पॉपुलर सूपर नैचुरल क्रीचर बन चुका है यहां पर दोस्तो वेंपार का कंसेप्ट और मित हर एनमी के हिसाब से दोस्तो अलग-अलग होता है लेकिन दोस्तो तहल का वही खतनाग लेवल का ही माचाते हैं बहुत सरे केस में दोस्तो उनका पावर का अंदाजा उनके पिरूटी के हिसाब से या तो रौ फिजिकल पावर के हिसाब से या तो मैजिकल एवलिटी के हिसाब से दोस्तो लगा जाता है यहां पर दोस्तो एनमी में कुछ Vempirter traditional वाले classic vampire होते है तो कुछ Vempirter human special power के साथ होते है इसके वज़े से हम ये वीड़ो में top 10 strongest vampire के वारे में बात कने वाले है तो दोस्तो ज्यादा terminal है दे हुए चले श्टार करते है दोस्तो Mono Aekasia एक kind-hearted और एक pretty young girl होती है लेकिन एक vampire के एसाफ से ये उतना ही खतनाग भी हो जाती है इसके गले में एक छोटा सा काड़ा जैसा लगा होता है जिसमें इसका असली पावर से लोके था लेकिन जब अपने एक क्रास्मेट सुकुनी ओनों से मिली थी तब दोस्तो वो अपने करा जैसा चीज़ को गले से रिमूब कर दी थी और उसके वये से हमें मोना का एक दोसर पसलर्टी दिखने को मिला था और उसका नाम दोस्तो इनर मोका था इनर मोका दोस्तो नॉर्मल मोका से पूरा ओपरजिट होती है इनर मुका में यह बहुत ज़्यादा पारफुल हो जाती है इसको हम S-Class वाले मॉस्टर भी कह सकते है क्योंकि इनर मुका का स्पीड बहुत ही अच्छा होता है Durability भी बहुत ही अच्छा होता है और इतना strong होती है कि अपने सारे ओपरेंड को सिंगल बार में ही नौकाट कर सकती है लास्ट दोस्त ये वेंपार वले लिस्ट में लास्ट पर है पर दोस्त बहुत इखतनाग है 9. Kuro दोस्तो कुरो स्लीफी एश आफ स्लाट के नाम से भी जानी जाती है ये एक टाइप का वेंपार ही है और ये वेंपार को सर्वम के नाम से भी दोस्तो जाना जाता है सभी सर्वम में से ये सबसे पुरानी है और स्टॉंगेस भी है इसका पावर इसके मॉंस्टर ये तो माहीरो शीरोडा के उपर डिपन करता है कि वो के इस तरह से यूज़ कर रहे है यहां पर दोस्तों एक सर्वम फोने के नाते पूरों का बंड महीरों के साथ दोस्तों बहुत ही अच्छा होता है और इसी बंड के वज़े से इन लोगों का एक वैपन भी निकलता है जो कि दोस्तों बहुत ही पारफुल होता है यहाँ पर दोस्तो यह सर्वम स्टॉंगर भी है फास्ट भी है और अपने इन जोरी से बहुत जल्दे रिकवर भी हो जाते हैं यह अपने पावर को यूज़ करके पंग भी क्रेट कर सकते हैं और दोस्तो इनके पावर के मदर से यह मल्टिफल चीज़ को भी अन्जाम दे सकते हैं अब इस वर एड़ प्याता है अस्ट्रार कोरी 3 दोस्तो कोरोरी एक तरफ से यूनिक है क्योंकि यह वैंपायर तो है फिर विदोस्तो यह एक हीमनी है मतलब यह एक स्पेशल तरह का ही वैंपायर है यहाँ पर दोस्तो जब इनोसेंस नामत एक आटम से इसका मिलन हुआ था तब दोस्तो इसका दाथ बहुत ही नुकिला हो गया था और फिर यह इतना पावर डेफलफ कर लिया था कि आकुमा से फाइट कर सकता था दोस्तो आकुमा वो आर्टिफिजल क्रीचर होता है जिसमें एक या तो ज्यादा हुमन का आत्मा होता है और तो दोस्तो उसका हड़ी भी मैटल का होता है यह वैंपायर अपने फिजिकल एवरिडी को बढ़ाने के लिए उनका खोन पी लिया था इतना जञ नहीं बलकि दोस्तो को रूरी ब्लную को अलग-अलग परपोस के लिए मानुफिलेड भी कर सकता है एक बार वो ब्लेड को मानुफिलेड करके पापेट को क्रीड किया था जिसका नाम दोस्तो ब्लड और। को रूरी था क्योंकि यह young age वाला लड़का demon wall का instant district का leader है इसका जन्व noble vampire से ही हुआ है इसका गिंद सबी strongest demon में से एक में होता है इसकी young होने का कारण दोस्तों इसके पास बही साब power था सभी vampires के तरह दोस्तों इसके पास भी enhanced physical ability होता है और सबसे खास बत यह है कि इसका stage magic भी यूज़ कर सकता है क्योंकि वो अपने demonic energy को reserve करके रखता है यह अपने power को दोस्तों concentrate करके अपने pass के environment को खेती पहुँचा सकता है यानि नुक्सान पहुँचा सकता है लास्ट दोस्तों यह अतना powerful है कि यह अपने power को ओपरेंड के body में डालके उसको अंदर से destroy कर सकता है तो दोस्तों सूसकते हैं कि यह कितना powerful है 206 पे आता है D, Vemper Hunter, D Blood Lustry दोस्तों Vemper Hunter D का story एक hybrid human बेमper के उपर ही चलते रहता है जिसका नाम दोस्तों D होता है D में एक Vemper का सभी power होता है साथ में इसका weakness भी बहुत ही कम होता है जहां तक कि हर 5 साल में D Sunlight में भी survive कर सकता है यह एक immortal है और साथ में एक expert swordman भी है इसके पास superhuman वाला strength होता है और साथ में speed भी होता है इसका सबसे खतनाक चीज़ यह है कि यह अपने left hand से आग, पानी, हवा और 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 के element को absorb कर सकता है यहां तक कि यह आत्माओं को भी absorb कर सकता है लास्ते दोस्तों उपर उपर से यह जाने को मिला था sacred and sister हो सकते हैं जो कि सभी vampire के ruler थी लास्ते दोस्तों आप कुछ भी को हो लेकिन दोस्तों यह एक super human level का vampire है अब दोस्तों नवर 5 पे आता है कानामी कुरन vampire night से दोस्तों यह vampire का अगर आप age सुनेंगे तो आप joke चाहेंगे इसका age लगवर 10,000 साल का है और इसके वज़े से इस list में कानामी सबसे oldest और strongest vampire में से एक है यहाँ पर दोस्तों कानामी साथ pure blood family में से एक family head था और founder भी है इसके वज़े से दोस्तों यह कहा चाता है कि इसके power को नापा नहीं जा सकता है कानामी के पास दो super human strength speed होता है और यह कोई भी घाव और injury से regenerate हो सकता है कानामी एक pure blood family का head और founder होने के नाती यह दूसरे vampires का भी खून पी के अपने power को बढ़ा सकता है इतना ही नहीं दोस्तों बलकि यह इतना powerful है कि इसका physical contact के मदर से यह दूसरों के memories को भी manipulate कर सकता है lastly यह इतना powerful है कि इसका existence यानि अस्तित्व ही बाकि वीग vampire को सब कर सकता है अब इसब फोल पे आता है Candice Antirima D. Rizal दोस्तो Candice Antirima D. Rizal को हम simply राय भी कर सकते हैं यह एक vampire है जिसके पास दूसरों nobelist का title होता है nobelist राय दोनों यानि दोस्तों implanter और साथ में दोस्तों extremely powerful है इनका existence इनके ओपरेंड के अंदर डर पैदा कर दीता है राय अपने telekinesis के मदद से telepathy भी यूज़ कर सकता है जिसके जरी यह mind को भी पर सकता है इसके powerful औरास के मदद से यह powerful barriers भी परा सकता है जिसके मदद से यह अपने आपको ही protect कर सकता है और दोस्तों आपरेंड को seal भी कर सकता है लासली यह अपने aura के जिरी blood को manipulate और blood में strength भी डाल सकता है जिससे के दोस्तों वो attack भी कर सकता है और खुद को defend भी कर सकता है इससे दोस्तों आप सोच सकते हैं कि एक इतना powerful है अब इस वर 3 पे आता है Dio Brando जो जो भी जारी adventure सी दोस्तों Dio Brando का ambition ही इतना strong है कि इसको एनिमी में greatest villain बनाता है दोस्तों Dio के पास भी बही skill होता है जो vampire के पास होता है लेकिन इसके साथ साथ और भी extra power इसके पास होता है जैसे के दोस्तों ये अपने power के मदर से किसी को भी touch करके उसको freeze कर सकता है इतना ही नहीं ये अपने आंक में fluid इस्तमाल करके high pressure beam को भी shoot कर सकता है इसका regeneration ability के मदर से ये बहुत ही अच्छा survive भी कर सकता है टार्डट cruise shadder में ये अपना stand the world power को अनलग कर लिया था जिसके जिरी दोस्तों ये पूरे time को 9 सेकंड के लिए freeze कर सकता था यहाँ पर दोस्तों पूरे time को freeze कर देना बहुत ज़्यदा powerful वाला बात होता है अब इसको इसको हम एक true vampire कह सकते हैं और साथ में दोस्तों ये एक divine magic कास्टर वी है शेल टियर के पास दोस्तों बहुत सारा powerful ability और skill होता है एक vampire होने के नाती इसके पास strength भी होता है और ये blood को manipulate कर सकता है इतना ही नहीं बलकि दोस्तों ये laser vampire solar को भी create कर सकता है इसके साथ साथ दोस्तों ये एक trump card भी यूज करती है जिसका नाम दोस्तों एनी हर्जार होता है ये एक magic अवतार ही होता है जो कि उसी के जैसे दिखता है और उसी में उसका सब physical strength और equipment होता है शेल टियर अपने opponents को हराने के लिए ताकाश का बिशाल किरन को भी दोस्तों निकास सकती है लास्ली इस पर हुआ किसी भी हमले को ये उन्डो भी कर सकता है जिससे की उसको नुक्सान बिल्कुल भी नहीं पहुँचता है इतने सारा power pack होने के वज़े से दोस्तों ये number two position को definitely डिस अप करता है फाइनली दोस्तों नबर वान पर आता है एनिगेस जिना दोस्तों अलुकाड हैल सिंग से दोस्तों इसमें कोई भी डाउड नहीं है कि जब ये enemy vampire का बात आता है तर दोस्तों अलुकाड को ही सबसे ज़्यादा popular और सबसे ज़्यादा powerful vampire माना चाता है सुक्र है दोस्तों हैल सिंग और्गनेशन की research का जिसके मज़र से दोस्तों इसका ability और भी ज़्यादा enhance हो चुका है जहाँ पर दोस्तों इसका body कुछ dark substance से बना है और दोस्तों ये आसानी से अपने appearance को change कर सकता है जिस opponent को ये हराता है या तो मारता है उसके बाद ये उनके आत्मा को absorb कर लीता है और फिर बाद में वही आत्मा को अपने सामने राता है क्योंकि वही आत्मा इसके लिए fight कर सके तो दोस्तों वहाना ये खतरनाग और unique power हाँ इसके immortality के वज़े से ये अपने आपको regenerate कर सकता है वो भी बहुत ही तीजी से दोस्तों इसके बारे में इतना ही कहना चाहेंगे कि दोस्तों ये instantly जहाँ चाहें वहाँ जा सकता है आवराल इतना खतरनाग पावर की वज़े से ये नमबर वन पोजिशन को डेफिलिटी डेस अप करता है आपको क्या माना है कमेंट बुक्स पर जड़र कमेंट कीजीगा तो दोस्तों ये ही था टॉप 10 strongest vampire इन एनमी के बारे में दोस्तों वड़ो को कैसा लगा कमेंट बुक्स पर जड़र कमेंट कीजीगा झाल